नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बड़ी खबर bihar में चल रही जाति आधारित गणना को लेकर सामने आ रही है, जहां अब इस पूरे मुद्दे पर सुनवाई इसी महीने होनी है। जी हां, आपको बता दें कि Patna High Court के फैसले के बाद जहां bihar में हो रहे Caste Census पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी गई थी और इस पूरे मुद्दे की सुनवाई अगले 3 जुलाई को मुकर्रर की गई थी, तो वहीं दूसरी तरफ नीतीश सरकार के तरफ से दायर याचिका को हाईकोर्ट ने मंजूर कर लिया है, जहां उस याचिका में इस मामले पर जल्द से जल्द सुनवाई करने का आग्रह किया गया था और अब सुनवाई इसी महीने होने जा रही है। बताते चले कि bihar में जाति आधारित गणना पर रोक लगी हुई है। Patna High Court ने इस पर रोक लगाई और सुनवाई के लिए 3 जुलाई की तारीख तय की, लेकिन इसी बीच bihar के नीतीश सरकार ने Patna High Court में एक याचिका दायर कर जल्द सुनवाई की गुहार लगाई। इसके बाद नीतीश कुमार की सरकार को हल्की राहत मिली है। Patna High Court बिहार सरकार की याचिका के बाद जल्द सुनवाई के लिए तैयार हो गया है। अब बिहार सरकार की जाति आधारित गणना से जुड़ी हुई इस याचिका पर जल्द ही सुनवाई होगी। ये सुनवाई Patna High Court में जुलाई के बदले अब इसी महीने होगी। बताते चले कि बिहार सरकार की इस अपील पर Patna High Court में इसी मंगलवार यानी कि 9 मई को सुनवाई होनी है। शुक्रवार के दिन ही बिहार सरकार की तरफ से जाति आधारित गणना पर जल्दी सुनवाई के लिए पटना उच्च न्यायालय में आईए यानी कि इंट्रोलोक्यूटरी एप्लीकेशन दी गई। फिर दोपहर के बाद bihar के महाधिवक्ता प्रशांत कुमार शाही ने चीफ जस्टिस के विनोद चंद्रन और न्यायमूर्ति राजीव रॉय की खंडपीठ से जल्द सुनवाई करने की गुहार लगाई। महाधिवक्ता पीके शाही के मुताबिक Patna High Court ने इस केस में अंतरिम आदेश दिया है। वहीं आखिरी सुनवाई के लिए अदालत ने 3 जुलाई की तारीख मुकर्रर की है, लेकिन इस मामले में जल्द सुनवाई जरूरी है। इस समय कोर्ट ने उनकी याचिका मंजूर करते हुए दायर की गई इंटरलोक्यूटरी एप्लीकेशन पर 9 मई को सुनवाई की तारीख तय कर दी। बताते चले कि इसके पहले Patna High Court ने bihar में चल रही जाति आधारित गणना पर रोक लगा दी थी। यह रोक गुरुवार को एक याचिका पर सुनवाई के दौरान लगाई गई थी। याचिकाकर्ता की ओर से वकील दीनू कुमार ने Patna High Court में कहा, सरकार आर्थिक सर्वे की आड़ में जातीय जनगणना करा रही है, जो कि केंद्र के अधिकार क्षेत्र में है, ये राज्य के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता। अदालत ने में बिहार सरकार ने भी अपना पक्ष रखा था। दोनों पक्षों को सुनने के बाद Patna High Court ने बिहार सरकार को जाति आधारित सर्वे फौरन बंद करने का आदेश दिया था। साथ ही यह भी तय करने को कहा था कि इकट्ठे की गई डेटा को सुरक्षित रखा जाए और अंतिम आदेश पारित होने से पहले इसे किसी के भी साथ साझा ना किया जाए। जहां एक तरफ Patna High Court ने अपना बड़ा फैसला सुनाते हुए 3 जुलाई की तारीख मुकर्रर की थी, पर bihar में चल रही जाति आधारित गणना के मुद्दे पर सुनवाई को लेकर, तो वहीं अब नीतीश सरकार के द्वारा दायर की गई याचिका को मंजूरी मिल गई है और अब अगली सुनवाई इसी महीने की मंगलवार को यानी कि 9 तारीख को होनी है। अब देखने वाली बात यह होगी कि Patna High Court की तरफ से सुनवाई के बाद क्या आदेश सामने आता है। फिलहाल के लिए इस बड़ी अपडेट में इतना ही। नमस्कार।